हेलो गाइस, आज हम बात करने वाले हैं दो ऐसे शेयर के बारे में आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूँ जो यार मंडे को आप लोगों को इसमें गिरावट देखने को मिलेगी। और आप लोगों को ये दोनों के दोनों, जैसे कि यार SBI और canara bank, आप लोगों को पता ही है ये इस bank में, ये दोनों के दोनों bank में एक फ्रॉड का यार सामने आया है, केस सामने आया है। और इसमें यार टोटल आठ हज़ार, मतलब यार टोटल आठ हज़ार करोड़ का पूरा पूरा स्कैम आप लोगों को सामने आया है। और कंपनी ने क्या किया है, वो कंपनी कौन सी थी, कंपनी क्या कर रही थी, स्कैम स्कैम कैसे हुआ, फ्रॉड कैसे हुआ, वो आप लोगों को जानना है तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके जाके देख लेना। वहाँ पर मैंने इन डिटेल सारी की सारी चीज़ें बताई हुई है कि यार आप लोगों को जो वो कंपनी थी वो क्या काम कर रही थी, ये फ्रॉड को कैसे इंजाम दिया गया, वो सारी की सारी चीज़ें। अभी हम बात करने वाले मेन दो, SBI का शेयर और उसके साथ साथ canara bank का शेयर, ठीक है। तो यार ये इन दोनों के दोनों शेयर में आप लोगों को क्या करना चाहिए, तो आप लोगों को इसमें Hold करना चाहिए या Sell कर देना चाहिए या आप लोगों को Buy करना चाहिए। तो आप लोग यार कंफ्यूज हो जाओगे कि यार ये पूरा पूरा सिचुएशन क्या चल रहा है। और आप लोगों ने SBI या canara bank के शेयर में आप लोगों ने इन्वेस्ट किया हुआ है बहुत ही ज़्यादा बड़ी प्रमाण में, मतलब यार बहुत ही हाई अमाउंट में आप लोगों ने इन्वेस्ट किया हुआ है। तो आप लोग थोड़ा ये वीडियो अंत तक देखते रहो और छोटे अमाउंट में भी आप लोगों ने इन्वेस्ट किया हुआ है अपनी पोर्टफोलियो में, तो आप लोग ये वीडियो अंत तक देखते रहो, आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा अच्छी जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो ये वीडियो अंत तक देखते रहो, आप लोगों को हंड्रेड टाइम्स से वीडियो अच्छा लगेगा। सबसे पहले हम SBI की बात करने वाले हैं। आप लोगों को आप लोगों को पता ही है SBI यार एक नंबर की सबसे नंबर वन पीएसयू bank आप लोग बोल सकते हो कि यार सबसे अच्छी वाली पीएसयू bank की बात करें ना तो वो है SBI. और ये वो bank में ना आप लोगों को ज़्यादा कुछ इसमें गिरावट देखने को नहीं मिलेगी। इसमें यार गिरावट क्यों देखने को मिलेगी, इसका यार अमाउंट है ना फ्रॉड अमाउंट, तो ये है three three hundred and fourteen crore, ठीक है, फोर्टीन करोड़ है, थ्री हंड्रेड एंड फोर्टीन करोड़। और canara bank का जो canara bank का जो यार फ्रॉड का अमाउंट है वो बहुत ज़्यादा है, मतलब यार seven thousand nine hundred and twenty six crore का इसमें canara bank का फ्रॉड का अमाउंट है, ठीक है। तो अभी यार SBI में तो आप लोगों को यार इतना ज़्यादा गिरावट देखने को नहीं मिलने वाला है, पर अभी देखते हैं मार्केट की क्या सिचुएशन रहती है। आप लोग ऐसे प्रिडिक्ट तो नहीं कर सके कर सकते कि यार SBI में गिरावट नहीं देखने को मिलेगी। गिरावट तो हर शेयर में, मतलब हर पीएसयू सेक्टर में देखने को मिलने वाली है, हर पीएसयू सेक्टर बैंकिंग सेक्टर, ठीक है, इसमें देखने को मिलेगी। यहाँ पर आप लोगों को पता ही है SBI अच्छी खासी यार बढ़ोतरी के साथ है यहाँ पर रिकवर कर गया था। और यहाँ पर सर आप लोगों को मैं दिखाता हूँ, लास्ट वन वन मंथ की आप लोगों को मैं बात करता हूँ तो वन मंथ की बात करें ना सर आप लोगों को तेरह परसेंट की रैली देखने को मिली थी। और उसके साथ साथ यहाँ पर सर लास्ट सिक्स मंथ की बात करें तो भी आप लोगों को पचास परसेंट की रैली देखने को मिल चुकी थी। तो यहाँ पर आप लोगों को अच्छी खासी प्रॉफिटेबल अमाउंट देखने को मिल गई थी।
अभी यार वन ईयर की बात करें लास्ट लास्ट ईयर कोरोना की पहले की सिचुएशन की, यार ये 330 के आसपास ये चल रहा था, पूरा पूरा सिचुएशन 330 के आसपास चल रहा था और ये वहाँ पर टच ही करने वाला था और ये फ्रॉड सामने आया है। तो अभी आप लोगों को इसे SBI में क्या करना चाहिए, तो आप लोगों को पता ना हो तो आप लोगों को बता हूँ कि यार पी एस यू बैंक्स होती है, पी एस यू बैंक्स में तो यार उसमें हर आ, सरकार क्या करती है, कुछ कुछ समय में, मतलब कुछ कुछ समय में उसमें पैसा डालती रहती है, जिससे इसके एनपीए की, एनपीए जो यार एनपीए नॉन प्रॉफिटेबल एसेट्स होते हैं उसकी यार मतलब यार उसको कम कर सकती है और उसके साथ साथ उनको यार अच्छी तरीके से मैनेज कर सके, ठीक है। तो पीएसयू bank पूरी की पूरी सरकार के अंदर अंडर में आती है, गवर्नमेंट के अंडर में आती है। जो आप लोगों के पास SBI का शेयर है तो आप लोगों को Hold करना चाहिए। आप लोगों के पास पेशेंस है, मतलब यार मिनिमम मैं वन ईयर की बात कर रहा हूँ, वन ईयर आप लोग पेशेंस रखते हो और आप लोग Hold कर देते हो तो आप लोगों को इसमें अच्छी खासी रैली देखने को मिल जाएगी। ये 300 वाला जो यार टच है वो आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। अभी देखते रहे ऐसा कोई और फ्रॉड ना सामने आए तो, ठीक है, ये चीज़ याद रखना। और अभी ये कोरोना के सिचुएशन में बहुत सारी ऐसी कंपनीज है तो यार फ्रॉड के और जो है इसका पूरा पूरा फ्रॉड का सिचुएशन सामने आने वाला है, तो इससे थोड़ा आप लोग अलर्ट रहना। और आप लोगों के पास अच्छा खासा मतलब यार चालीस परसेंट से ज़्यादा का, या आप लोग लॉस में नहीं हो अभी यार, आप लोगों ने अभी लॉस में आप लोग SBI के अंदर नहीं हो तो आप लोग बेच के निकल सकते हो। मैं तो यही सजेस्ट करूँगा कि आप लोग बेच के निकल जाओ, आप आप लोग लॉस में नहीं हो तो। और आप लोग अभी लॉस में हो, आप लोगों ने 300 पर लिया हुआ है और अभी आप लोग इतना में बेचना चाहते हो तो ऐसा मत करना, फिर से 300 जाएगा, पेशेंस रखना पड़ेगा। मैं तो बोल रहा हूँ एक दो साल आप लोगों को पेशेंस रखना पड़ेगा, आप लोगों की बड़ी अमाउंट है तो, तो आप लोगों को ईजिली वापस रिकवरी देखने को मिलेगी और प्रॉफिट भी देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो ऐसे तो यार बहुत सारे फ्रॉड्स आते रहते हैं सामने, जो यार बैंक्स भी रिकवर कर देती है। पी एस यू bank जो यार ये प्राइवेट सेक्टर bank नहीं है ना, तो इतनी ज़्यादा चिंता करने की बात नहीं है, ठीक है। और यहाँ पर से यार वन ईयर की बात करूँ तो यार यहाँ पर से ये अच्छी खासी रैली चल रही थी और फाइव ईयर में तो यार ये नॉर्मल सा ये ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे ही चल रहा था। तो ये पूरा पूरा सेगमेंट है जो यार बैंकिंग सेगमेंट ऑलरेडी रिस्की है और इसमें आप लोग को पैसा बनाना है तो यार आप लोगों को बहुत ज़्यादा रिस्क से ध्यान देना पड़ता है, एनपीए के ध्यान देना पड़ता है। तो यस यार ये SBI तो मेरे को एकदम सिक्योर लगती है, आप लोगों को आने वाले समय में 300 का ये टच देखने को मिल जाएगा। अभी कल के दिन मतलब यार सोमवार को आप लोग मंडे को मंडे के दिन आप लोगों को इसमें गिरावट बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगी, पर आप लोगों को आने वाले समय में इसमें रिकवरी देखने को मिल जाएगी, ठीक है। अभी हम बात कर लेते हैं canara bank के बारे में। यहाँ पर सर canara bank के ये ऊपर आ चुके हैं और यहाँ पर यार ये bank है ना, आप लोगों को यार इससे ये ये पूरा पूरा सिचुएशन आया भी नहीं था ना, तभी से ये रिएक्ट करना चालू हो गया है। मतलब यार जो भी अंदर के आदमी थे canara bank के मैनेजमेंट वाले या जो भी होंगे, आ, उन लोगों ने यार पहले से ही थोड़ा बहुत अमाउंट में यार शेयर बेच दिया था शायद, मेरे को ऐसा लग रहा है, क्योंकि यार फाइव डेज़ की बात करें ना तो भी आप लोगों को इसमें गिरावट ही देखने को मिली है। और यहाँ पर सर आप लोग तीन <coughs> तीन परसेंट की गिरावट, चार परसेंट की, पाँच परसेंट की गिरावट देखने को मिल जाती है। और ये न्यूज़ इंटरनली तो यार ये बहुत ही ज़्यादा पहले ही आ चुका होगा, मतलब यार चौदह तारीख को और पंद्रह तारीख को आप लोग देख सकते हो टोटल छः सात, मैं तो बोल रहा हूँ आठ परसेंट की गिरावट एक दिन में, एक या दो दिन में, ये बहुत ही बड़ी चीज़ होती है। तो ये जो पूरा पूरा सेगमेंट आप लोग का रिस्क तो है, और आने वाले समय में इसमें देखो यार ये गया था आ, वन वन थर्टी सेवन तक गया था और अभी एक, एक सौ इक्कीस है, ठीक है। और ये और गिर के जाने वाला है सौ, तो मान ही चलो कि यार सौ रुपये तो आ ही जाने वाला है, ठीक है। तो यार आप लोग इसमें लॉस में हो, अभी लॉस में हो तो आप लोग अभी आप लोग कम लॉस में निकल जाओ और बॉटम में आप लोग खरीद लो, ठीक है। मतलब यार आप लोगों ने फिर से मतलब यार फिर से यहाँ पर शेयर आ जाता है, कंपनी का जो शेयर है फिर से यहाँ पर आ जाता है, तो आप लोग वहाँ पर से फिर से आप लोग बॉटम में परचेस कर लो और उसके बाद फिर से खरीदो, ठीक है, और फिर से फिर से बेच दो, ठीक है। तो आप लोग हाई अमाउंट में फिर से बेचोगे तो भी आप लोगों को फ़ायदा हो जाएगा, मेरा तो ऐसा ही मानना है। और ये कोरोना की पहले की सिचुएशन की बात करें ना, तो ये अभी की प्राइस से ऑलमोस्ट डबल का अमाउंट में ये चल रहा था और ये अच्छी खासी तरह से रिकवरी पर रिकवरी भी कर रहा था, जैसे sbi कर रहा था वैसे ही रिकवरी भी कर रहा था, पर इसमें अचानक से ये फ्रॉड का पूरा पूरा केस सामने आ गया है, इसलिए इसमें यार बहुत ज़्यादा गिरावट देखने को मिलेगी, क्योंकि यार इसमें छोटा अमाउंट नहीं है, seven thousand nine hundred and twenty six crore की रुपए की बात है, ठीक है, ये चीज़ याद रखना। और यहाँ पर से यार ये आप लोगों को यार न्यूज़ के बारे में अभी आप लोगों को फिर से बोल रहा हूँ कि यार और जानकारी लेनी है तो ऊपर आई बटन पर जाके क्लिक कर सकते हो। तो यहाँ पर आप लोगों को मैं इसके यार थोड़ी बहुत फंडामेंटल्स के बारे में मैं बताता हूँ। इसका अभी यार मार्केट कैप की बात करें तो यार ट्वेंटी थाउजेंड करोड़ का है मार्केट कैप। और यहाँ पर सर आप लोगों को ये, ये अमाउंट है ना, इससे ऑलमोस्ट आधी अमाउंट का इसमें फ्रॉड हुआ है। तो ये आप लोग सोच सकते हो कि यार इतनी ज़्यादा अमाउंट में फ्रॉड मतलब यार बहुत ही ज़्यादा बड़ी अमाउंट बा, बात होती है, ठीक है। और उसके साथ साथ यहाँ पर सर आप लोगों को हाँ और भी चीज़ें इसके एन पी एस और वो सारी चीज़ें दिखाता हूँ, और आर ओ ई और आर ओ सी और वो सारी चीज़ें आप लोग देख सकते हो। मेन तो इसका एन पी है, एन पी की बात करें तो यार पाँच साल में इसमें यार बहुत ही ज़्यादा गिरावट देखने को मिली है, मतलब अच्छी बात है, एन पी ए हमेशा कम ही होना चाहिए। पर इसमें एक चीज़ आप लोगों को मैं बताता हूँ, ये जो पूरा पूरा फ्रॉड सामने आया है ना, तो यार ये इस साल के एनपीए के ऊपर बहुत ज़्यादा इफेक्ट करेगा और ये एनपीए बहुत ज़्यादा बढ़ जाने वाला है canara bank का। तो ये चीज़ याद रखना आप लोगों को यार, इसमें ज़्यादा आप लोग लॉस में नहीं हो तो आप लोग अभी से निकल जाओ, और आप लोग ज़्यादा लॉस में हो तो अभी यार Hold करके बैठो, ठीक है, Hold करके बैठो। आने वाले समय में आप लोगों को पेशेंस रखोगे रखोगे तो आप लोगों को प्रॉफिट देखने को मिल जाएगा। और मैं आप लोगों को यार एक चीज़ ही मैंने आप लोगों को स्टार्टिंग में ही बोला बस आप लोग Hold मत करो, ज़्यादा आप लोग लॉस में नहीं हो तो आप लोग Sell कर दो, ठीक है, Sell कर दो और उसके बाद बॉटम पर ख़रीद लो। मतलब यार आप लोगों को सिचुएशन आप लोगों को मैंने स्टार्टिंग में ही बताई, आप लोग कोई भी शेयर को है यहाँ पर ख़रीदोगे ना तो आप लोगों को कोई कभी भी प्रॉफिट देखने को नहीं मिलेगा। आप लोगों को कोई भी शेयर को है ना यहाँ पर ख़रीदोगे तो भी चलता है, पर आप लोगों को यार कोई भी शेयर जब ऐसा सिचुएशन कर रहा हूँ ना ऐसा, तो तभी आप लोगों को बॉटम बॉटम चॉइस करनी चाहिए। उसके बाद वो उससे ज़्यादा नीचे जा ही नहीं सकता, वैसी वाली आप लोग सिचुएशन में इसको फिर से बाय करो और उसके बाद आप लोगों को इसमें रिकवरी देखने को मिल जाएगी। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, आप लोगों को पहले ही बोल देता हूँ, पी एस यू बैंक्स होते हैं उसमें यार पूरा पूरा सरकार गवर्नमेंट के अंडर आती है और उसकी वजह से यार गवर्नमेंट थोड़ा बहुत पैसा डालती रहती है पी एस यू बैंक्स के अंदर, इसलिए इसके N P S book N P S भी कंट्रोल में रहते हैं और वो सारी की सारी चीज़ें होती, इसलिए मैं बोल रहा हूँ, ठीक है। तो आप लोगों को यही सारी चीज़ें आप लोगों को इस वीडियो में बतानी थी। आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा मेरे को कमेंट सेक्शन में बताओ। वीडियो पसंद आए तो लाइक मारो, चैनल पसंद सब्सक्राइब मारो। आप लोगों को मेरा ओपिनियन जानकर कैसे लगा, आप लोगों का क्या ओपिनियन है वो भी मेरे को बताना। बस बस good bye, love, good bye, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.